आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया एक वायुयान है जो क्षैतिज दिशा में एक समान वेग से उड़ रहा है, से एक बम गिराया जाता है। जब बम पृथ्वी से टकराएगा तब वायुयान कहाँ होगा? तो ये हमसे पूछा कि वायुयान की स्थिति कहाँ पे होगी। तो देखो यहाँ पर क्या है कि हमने एक वायुयान दिखाया जो कि वी यहाँ पर गति से चल रहा है, एक समान चाल से, एक समान चाल से चल रहा है। अब एक समान चाल है वी, तो यहाँ पर देखो हमारा जब यहाँ पर जस्ट ये छोड़ा जाएगा तो उस समय इसकी चाल कितनी होगी क्षैतिज दिशा में? इसकी चाल होगी वी चाल से, ये भी चल रहा होगा। जिस जैसे ही छोड़ा जाता है उस समय इसकी चाल कितनी होगी? वी चाल होगी। अब मान लिया कि हमारा धरातल है नीचे की तरफ, तो यहाँ से ये बम किस प्रकार आएगा? देखो ये बम यहाँ से चल रहा है और फिर उसके बाद क्या करेगा कि ये परवलय गति करना स्टार्ट कर देगा। तो वी के कारण तो ये क्षैतिज में जाएगा, लेकिन हमारे पास क्या है कि गुरुत्वीय त्वरण भी लग रहा है तो नीचे भी आएगा। तो ये इस प्रकार, और ये इस पथ में जो कि पथ परवलय होता है, हमें पता है कि परवलय होगा, परवलय होगा। क्यों होगा? क्योंकि वी वेग से इस तरफ चल रहा है और हमारा वेग क्या है, नीचे की तरफ भी बढ़ते जा रहा है। किसके प्रभाव में? जी यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है, गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है, गुरुत्वीय त्वरण लग रहा है। जैसे कि यहाँ से फेंका जाता है, कोई लड़का अगर कोई पिंड को पहाड़ से फेंकता है तो वो किस प्रकार जाता है, परवलय गति करता है। अब देखो ये यहाँ पर आ रहा है तो वी चाल से आ रहा है। अगर इस दिशा में देखो क्षैतिज दिशा में तो कोई भी बल कार्य नहीं कर रहा, इसका मतलब कि क्षैतिज दिशा में तो वेग परिवर्तित होगा ही नहीं। और हमारा क्या है कि यहाँ पर तो वेग इस तरफ हमारा नीचे की तरफ शून्य है, वेग क्या है, या फिर मैं कहूँ चाल नीचे की तरफ शून्य है। कुछ समय पश्चात क्या होगा कि नीचे हमारा जी त्वरण लग रहा है तो कुछ समय पश्चात हमारा बढ़ेगा, यहाँ पर चाल नीचे की तरफ बढ़ेगी। तो कण का यहाँ पर देखो वी घटक तो कभी नहीं बदल रहा, लेकिन यहाँ पर हमारा ये वाला घटक बदल रहा है। तो वी घटक तो समान है, लेकिन यहाँ पर जो हमारा ये वाला घटक है ऊर्ध्वाधर घटक, इसमें परिवर्तन हो रहा है किसके कारण? ये गुरुत्वीय त्वरण के कारण। तो देखो यहाँ पर यहाँ से और यहाँ तक पहुंचने में समय कितना लगेगा, मान लिया कि एच ऊंचाई है तो एच ऊंचाई यहाँ पर समय लग रहा है, तो एच बराबर कितना हो गया, U square upon two G. हमें पता है कि यू स्क्वायर अपॉन जी होगा, टू जी नहीं जी। तो देखो यहाँ पर न्यूटन की समीकरण यूज कर लेता हूँ ताकि मेरा सूत्र भी निकल आए। न्यूटन की समीकरण हमारी क्या कहते हैं कि वी स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर, या फिर मैं कर लेता हूँ दूसरी समीकरण की एस बराबर यू टी प्लस का half A T square, half A T square. अब इस समीकरण को मैं क्या करूँगा, ऊर्ध्वाधर में लगा रहा हूँ। तो ये मान लिया कि हमारी एच ऊंचाई है यहाँ पर, ये कितनी है, एच ऊंचाई पर है हमारा को प्रारंभ में विमान उड़ रहा है, तो एच ऊंचाई में तो एच यहाँ पर रख दिया, यू यहाँ पर प्रारंभिक वेग क्या है, नीचे की तरफ ऊर्ध्वाधर में शून्य है, प्लस का हाफ ए टी स्क्वायर। तो इतना समय लगेगा इसे टी को, मतलब कि टू एच बटा जी यहाँ पर त्वरण लग रहा है तो जी बटा ये रूट में हो जाएगा, तो टी इतना आ जाएगा टू एच बटा जी और ये रूट में आ गया, टी समय आ गया यहाँ पर, तो ये आ गया हमारा समय। देखो इतने समय में ये गति कर चुका होगा इतनी चाल से, तो अगर देखा जाए एक समान चाल से ये भी चल रहा है, एक समान चाल से ये भी चल रहा है, तो क्षैतिज में दोनों ही समान चाल से लग रहे हैं और दोनों ही समान वेग से जा रहे हैं और दोनों को समान यहाँ पर समय मिला। तो मान लिया कि यहाँ पर हमारा कण यहाँ पर टकराया, तो देखो v वेग से तो ये भी जा रहा है, v इंटू टी समय इसकी दूरी होगी यहाँ से और यहाँ तक, और इसके पास कितनी होगी, अगर क्षैतिज में हम बताएं तो v इंटू टी इतनी चाल से ये कण आगे की तरफ जा रहा होगा, तो ये भी इतनी ही दूरी तय कर रहा है और ये भी इतनी ही दूरी तय कर रहा है, तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर दोनों के दोनों ऊपर नीचे होंगे। तो यहाँ पर हमारा विमान फिर से होगा, तो हमारा विमान यहाँ पर पहुंच चुका होगा, ठीक है, इसी के ऊपर ऊर्ध्वाधर इसी के ऊपर रहेगा, क्योंकि ये भी वी वेग से जा रहा था, ये भी वी वेग से जा रहा था और टी समय दोनों को लग रहा है, तो यहाँ पर टी समय में ये इतनी दूरी जितनी क्षैतिज दूरी तय करेगा उतनी ही क्षैतिज दूरी ये वायुयान तय करेगा। तो कहाँ पर होगा वायुयान, कहाँ होगा, पत्थर के बम के ऊपर, सॉरी बम के ऊपर। तो ये हमारे यहाँ पर उत्तर हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।